जे माता दी आई ये जानते हैं दसा माता की नौमी कथा एक गाउ में एक बुढिया प्रामरी रहती थी वह बहुत गरीब थी उसका एक बेटा था एक दिन वह अपने बेटे से बोली बेटा कुछ ऐसा काम करो जिससे चार पैसे की आमदने हो और हम दोनों का जीवन निर्वा हो अब मेरे तो बुढ़ापी के कारण हाथ पैरों ने जबाब दे दिया है तब उसका लड़का गाउ मालों की जानवर चराने लगा एक दिन लड़का पस्वों को पानी पिलाने नदी पर ले गया वहाँ पर महिलाएं अश्नान करके दसा माता का डोरा ले रही थी उनके पास एक दोरा बच गया था उनमें से एक इस्त्री ने कहा कि इस लड़के से पूछो कि यह किसका बेटा है तब एक इस्त्री लड़के के पास जाकर पूछने लगी तुम्हारे घर में कौन-कौन है लड़के ने बताया कि केवल मेरी बूठी मा है इस्त्रियों ने लड़ लड़के को एक दोरा देते हुए कहा कि तुम इसे ले जाकर अपने माता को दे दो और कहना कि इसका पूजन और ब्रत करें हम तुम्हे सीधा और पूजा की सामगरे भी बता देते हैं इसे भी अपने माता को बता देना लड़के ने उनसे दोरा ले लिया फिर सविस्त्रि उसे सिधा भी दिया लड़का उस सामान को लेकर घर आया उसने दरवाजे से ही मा को पुकार कर कहा गठरी को उतार लो मैं बोज से दबा जा रहा हूं उसकी मा बहुत प्रसंध हुई मा ने बेटे से पूछा यह सब कहां से लाए हो लड़के ने मा को सब समाचार सुना कर दसा माता का दोरा भी दे दिया बुर्या ने दोरे को लेकर माथे से लगाया और उसी दिन से ग्रत करने लगी नौ दिन तक कथा कहानी कहती रही दस्मे दिन उसने गोरे की पूजन की वह देहरी के बाहर गोबर से लीप रही थी की उसी समय एक बहुत ही गरीब बुर्या आकर बोली की क्या कर रही हो बहन उसने जबाब दिया कि आज मेरे घर पर दसा माता का पूजन है इसलिए लीप रही हूँ उस बुढ़िया रूपी दसा माता ने मुझे बहुत प्यास लगी है बोली थोड़ा सा पानी पिला दे इस पर लड़के की माता बोली मैं तो इस मिती के बरतन से प रूटिया कुछ भी नहीं है तुमको पानी किस में पिलाओं एक कटोरी ही मेरे घर में है पता नहीं वह कहां पड़ी होगी जरा तुम ठरो मैं कटोरी लेकर आती हूँ तब तुमको पानी पिलाओंगी बुढ़िया हाथ धोकर अंदर कटोरी लेने गई इसी भी दसा माता जिन्होंने बुढ़िया का रूप धारण कर रखा था उसके मटके रखने की जगह पर एक सोने का घरा रखकर अंतर ध्यान हो गई उस जगह पर एक सोने का घरा रखकर जब वोई अंतर ध्यान हो गई तो बुढ़िया कटोरी लेकर मटके के पास आए वहां सोने का घरा दे कर घबराई वह मन में सोचने लगी कि मुझ पर बुढ़ापे में चोरी का नाम लगेगा मैं चोर कहलाऊंगी वह इस चिंता में दसा माता रूपी बुढ़िया को खोजने निकली तक तक उसका लड़का भी घर आ गया था उसने मा से पूछा तुम किसे खोज रही हो उसने ब तोने का घरा रखकर न जाने कहां चली गई लड़के ने बताया वही तो दसा माता थी उन्होंने तुमको यहां घरा दिया है दुबारा फिर कभी वह आएं तो उनके स्वागत में कोई कमी नहीं रखना और उनकी आग्या का पालन करना जब तुम नदी पर नहाने जाओ त तुम्हें नदी घाट पर जो भी चीज मिले उसको दसा माता का दिया हुआ प्रसाद समझ कर ले लेना किसी से यह पूश्टाच मत करना की यह चीज किसकी है यह कहां से आई है बुर्या नदी में नहा कर बाहर निकली तो उसे सोने का घरा भरा दिखाई दिया और उसके पा कप्रों को पहन लिया और घरी को हाथ में लेकर चलने की तैयारी की चार कहा एक डोली लेकर उसके पास आए कहा रोने उसे डोली में बैठने को कहा बुर्या जब घर पहुची तो उसने देखा कि वहां तो एक आलिसान महल खड़ा था बुर्या महल के अंदर चली गई वहां उसने सद्धा पुर्वक और भक्ती भाव से दसा माता के डोरे का पूजन किया और हाथ जोड़कर बरदान मांगा की जिस प्रकार तुमने मुझे संपत्ति दी है उसी प्रकार मेरे घर में एक सुसील बहु और आ जाए तभी यह सब शोभा देगा कुछ दिनों बाद लड़के का विभा हो गया और बहु थी शुन्दर बहु शुशील बुर्या के घर आ गई बुर्या ने दोबारा दसा माता से बर्मांगा की जैसे मेरे बहु बेटे सुसील और सज्जन है उसी प्रकार के मैं पौत्र पाऊँ कुछ दिनों बाद बुर्या के अहां एक पौत्र रुपी रत्न पैदा हुआ एक दिन बुर्या ने अपनी बहु को पास बैठा कर समझाया की मेरी यह सब संपत्ती दसा माता की प्रदान की हुई है उन्ही की किरपा से तुम इस घर में आई हो मेरे नहीं रहने के बाद यदि कोई मैले कुछेले कपड़े धारर किये बुर्या तुम्हारे घर पर आये तो उसे आचल के छोड से पोच डालना घिन मत करना उसे प्रार्थना करना यह सब आपका ही दिया हुआ है तो जब भी दसा माता का डोरा लेना हो तब उसको तुम भी अवश्य लेना और स्रधा पुर्वक उसका पूजन करना जब भी तुम्हारे उपर संकत के बादल घिराएं तो शुहागिनों को निवता देना दसा माता की किरपा से तुम्हारी सब इच्छाएं पूरी होंगी कुछ दिनों के बाद बुर्या का श्वर्ग बाश हो गया, दसा माता ने सोचा की बुर्या के घर चल कर देखना चाहिए की उसकी बहु सास के वचनों का पालन करती है या नहीं, एक दिन दसा माता ने बृधा भिखार इनका वेश धर कर उसके घर गई, उसे देखते ही बहु खड़ी हो गई, उसके पाउच हुए और बालक को उनकी गोद में डाल दिया, उनकी स्रधा भक्ती से दसा माता बहुत प्रसंद हुई, उन्होंने आसिर बाद दिया की तेरी धर अर्म बुद्धी है, भगवान तेरा सदय कल्यार करेंगे, भंडार भरपुर रहेगा, तु जो इच्छा करेगी, वह तुझी अवश्य प्राप्त होगा, दसा माता ने जैसी क्रिपा बुढ़िया ब्रामरी पर की, वैसी ही क्रिपा भक्त जनों पर बनी रहे।